नमस्कार। इंजीनियरिंग ड्राइंग पर हमारे NPTEL online certification पाठ्यक्रम में आपका स्वागत है। मैं मैकेनिकल इंजीनियरिंग आईआईटी खड़गपुर से राजाराम हूँ। हम मॉड्यूल नंबर दो में है, Conic Sections के लेक्चर बारह पर हैं। संक्षेप में, अगर हमारे पास राइट सर्कुलर कोन है तो क्षैतिज स्लाइस लेने पर इससे हमें सर्कल मिलेगा। एक इंक्लाइंड स्लाइस दीर्घवृत्त मिलेगा यदि यह सेक्शन दोनों स्लेंट्स को कट कर रहा है तो। यदि एक समानांतर स्लेंट कट सेक्शन करती है, यदि हम इसे ले रहे हैं तो यह एक हाइपरबोला बनेगा और अन्य कोई सेक्शन से भी हाइपरबोला बनेगा। अब आज के लेक्चर में हम देखेंगे कि एक एलिप्स ज्योमेट्रिकल दीर्घवृत्त को कैसे बनाएं। इस सिद्धांत में चार मेथड उपलब्ध है। फोकस डायरेक्ट्रिक्स मेथड, दूसरा कंसेंट्रिक सर्कल मेथड, तीसरा ऑब्लोंग मेथड और चौथा वृत्त के वक्र का मेथड है। पहला मेथड है focus directrix method. Directrix, eccentricity और फोकस के बारे में हमारी एक परिभाषा है। यहाँ इस टर्मिनोलॉजी को देखिए। उदाहरण के लिए एक दीर्घवृत्त ले लीजिए। इस दीर्घवृत्त में एक फोकल पॉइंट है जिसे हम फोकस कह रहे हैं। आमतौर पर दीर्घवृत्त के लिए हमेशा दो FOCI होते हैं। उदाहरण के लिए एक FOCI में से एक यहाँ है, दूसरा वहाँ हो सकता है। पहला केस साधारण है, हम यहाँ सिर्फ एक FOCI दिखा रहे हैं और वहाँ एक रेखा है जिसे हम डायरेक्ट्रिक्स लाइन कहते हैं। इस डायरेक्ट्रिक्स रेखाओं में से एक दीर्घवृत्त, पैराबोला या हाइपरबोला बनने का हिस्सा होगा। आमतौर पर किसी भी वक्र के लिए, चाहे यह दीर्घवृत्त, पैराबोला या डायरेक्ट्रिक्स, फोकस से कर्व बिंदु तक, यह इस बिंदु, इस बिंदु या इस बिंदु में से एक बिंदु हो सकता है। उस बिंदु तक फोकस की क्या दूरी है और उस बिंदु से डायरेक्ट्रिक्स की दूरी क्या है।
यह अनुपात इसे यूनिक बनाता है। इस अनुपात से वक्र के बिंदु से फोकस और वक्र के बिंदु से डायरेक्ट्रिक्स क्षैतिज पर आधारित है। यदि यह एक विशेष यूनिट बना दें, उदाहरण के लिए हमारे पास एक प्रकार का कर्व है, यदि यह एक के इक्वल है तो हमें एक कर्व प्राप्त होता है। यदि यह जो हमारे पास है से बड़ा कर्व तो उस अनुपात को जो हम ज्योमेट्रिक एक्सेंट्रिसिटी कहते हैं, तो एक्सेंट्रिसिटी फोकस से उस बिंदु की दूरी से परिभाषित किया जाता है। उदाहरण के लिए अगर यह एक दीर्घवृत्त है, इस बिंदु से उस बिंदु तक, यदि यह इस बिंदु से उस बिंदु तक एक पैराबोला है तो फोकस से उस बिंदु की दूरी डायरेक्ट्रिक्स से उस बिंदु की दूरी है। इसलिए यदि डायरेक्ट्रिक्स वर्टिकल रेखा है उस बिंदु से उस विशेष बिंदु तक जिसे हम डिनोमिनेटर कह रहे हैं, ये एक्सेंट्रिसिटी के साथ एक यूनिक अनुपात बनाता है। यह एक्सेंट्रिसिटी और डायरेक्ट्रिक्स मुख्य बातें हैं। एक दीर्घवृत्त या पैराबोला या हाइपरबोला बनाने के लिए फोकस डायरेक्ट्रिक्स विधि मुख्य है। यदि एक्सेंट्रिसिटी एक से कम है तो एक दीर्घवृत्त मिलेगा। अगर यह इसके इक्वल है तो पैराबोला मिलता है। इसका मतलब है कि फोकस से पैराबोला पर बिंदु से और डायरेक्ट्रिक्स बिंदु से इसकी दूरी, उनका अंत समान है, क्योंकि इनका अनुपात एक समान है। इस प्रकार के कर्व को हम पैराबोला कहते हैं। यदि यह एक्सेंट्रिसिटी पहले वाले से बड़ा है, हमें एक हाइपरबोला मिलता है। सबसे पहले हम इस फोकस डायरेक्ट्रिक्स मेथड पर ध्यान दें। इस स्थिति में डायरेक्ट्रिक्स से फोकस की दूरी दी जाएगी। डायरेक्ट्रिक्स से फोकस की दूरी, हमने देखा कि यह डायरेक्ट्रिक्स है और कभी-कभी यहां से यदि इस बिंदु से कुछ आर्बिट्रेरी कर्व गुजर रहा है तो दूरी क्या है? यह दूरी दी गई है। मुझे खेद है कि यह कर्व पर बिंदु नहीं है, परंतु यह फोकस से है। तो एक डायरेक्ट्रिक्स और कभी-कभी एक आर्बिट्रेरी कर्व, इसके पास फोकस है, तो डायरेक्ट्रिक्स से फोकस की दूरी।
दी गई है और किस प्रकार की एक्सेंट्रिसिटी एक से कम या एक से अधिक दी जाएगी। यदि ऐसा है तो आर्बिट्रेरी कर्व का निर्माण करें। उदाहरण के लिए यहाँ एक दीर्घवृत्त की एक्सेंट्रिसिटी शून्य दशमलव सात पाँच है। किसी एक से एक्सेंट्रिसिटी कम होने पर हमें यह दीर्घवृत्त मिलेगा और डायरेक्ट्रिक्स से फोकस की दूरी सत्तर मिमी है। अगर ऐसी स्थिति है तो एक दीर्घवृत्त बनाएँ। इसलिए इस डायरेक्ट्रिक्स फोकस मेथड का उपयोग करते हुए हम सबसे पहले डायरेक्ट्रिक्स ड्राइंग करेंगे। तब हम डायरेक्ट्रिक्स से फोकल पॉइंट की तरफ एक रेखा सी बनाएँगे। हम इसे सत्तर मिमी पर चिन्हित करेंगे। ज्योमेट्रिक संरचना बनाएँ, फिर टेंजेंट लाइन ड्रॉ करें और वर्टिकल रेखा और क्षैतिज रेखाएँ बनाएँ। इंटरसेक्टिंग बिंदु बनाइए, फिर इस दीर्घवृत्त की तरह इस गैप को भरें। हम स्टेप बाय स्टेप देखेंगे। इन स्टेप्स को फॉलो करते हुए तो सीधे हाथ की तरफ मैं चित्र दिखा रहा हूं, केवल यह दिखाने के लिए कि हम किन बिंदुओं को फॉलो करना है। बाएँ तरफ हम स्टेप्स दिखाएँगे। पहले हमें डायरेक्ट्रिक्स एबी ड्रॉ करनी है, तो इसका मतलब सबसे पहले हम एक वर्टिकल रेखा ड्रॉ करने जा रहे हैं। इसे ए और बी नाम देते हैं और एक्सिस सी भी, तो कहीं सी बिंदु पर एक रेखा ड्रॉ करें, इसे सी सी नाम दें। इसके बाद सीसी पर बिंदु एफ अंकित कीजिए। तो हमने ए बी और सीसी पहले ही बना ली है, तो फोकस एफ को चिन्हित करें। हमें पेपर पर वी ज्ञात करना है। हम बिंदु एफ बना रहे हैं, तो इसे एफ नाम से लिखें जो सत्तर मिमी पर होगा। यह होने के बाद सी एफ को विभाजित करें। तो सी बिंदु को हम पहले ही जानते हैं।
और एफ को भी। सी को एफ की दूरी से से तीन प्लस चार सात के बराबर भागों में विभाजित करें। तीन प्लस चार एक्सेंट्रिसिटी के कारण मिले हैं। तो कर्व पर किसी भी बिंदु के लिए फोकल पॉइंट, क्योंकि यदि यह कर्व इस बिंदु बी के माध्यम से कहीं से गुजरता है, फोकल पॉइंट वी से एक तीन इकाई होंगे और सी से वी तक सात इकाई या चार इकाई होंगी। इसलिए कुल दूरी सी से एफ तक सात भाग होंगे, इसलिए तीन इकाई से चार इकाइयां हम बना रहे हैं। तो सी एफ को सात बराबर भागों में विभाजित कर दो। हमें सात भागों को विभाजित करना है और एक बार जब हम सात भागों में विभाजित कर देते हैं तो सेंटर सी से चौथे विभाजन पर वी अंकित करें तो वी चार यूनिट की दूरी होगी, जिससे एक्सेंट्रिसिटी तीन चौथाई रहेगी। इसके बाद वी पर लंब ड्रॉ करना है। वी बी वी एफ के इक्वल है, इसलिए हमने पहले ही कर्व पर बिंदु भी अंकित कर दिया है। इसलिए वहां अपने मिनी ड्राफ्टर उपयोग करके एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करें। यह इस प्रकार है, तो यह बिंदु वी है, कहीं यह बिंदु बी है। ऐसा है कि वी बी वी एफ के इक्वल है, तो वी को हम जानते हैं, एफ को हम जानते हैं कि यह परपेंडिकुलर लाइन रेखा वी एफ से कितनी दूरी पर है। इक्वल दूरी इसे हटा देगी, इसे बी नाम दें। फिर बी बिंदु को सी बिंदु से जोड़ें, तो उस बिंदु को अंकित करने पर इसे जोड़ें। हमारे पास पहले से ही एफ पॉइंट फोकस से 45 डिग्री पर एक रेखा ड्रॉ करें, तो सीबी को मिलाने के लिए एफ बिंदु से 45 डिग्री पर रेखा बनाएं। तो पहले ही हम पॉइंट सी और पॉइंट बी नोट कर चुके हैं, हम इन्हें बढ़ाते हैं। फिर एस से हमें 45 डिग्री की रेखा बनानी है। इसे बढ़ाते हुए नीचे की तरफ टेंजेंट तक बढ़ाना है, तो यह कोण 45 डिग्री का है। तो अब हमारे पास इंटरसेक्शन बिंदु है, उस बिंदु को हम डी नाम देते हैं।
एक बार डी बनाने के बाद डी से सी पर परपेंडिकुलर रेखाएं डीवी ड्रॉ करें। तो यह इंटरसेक्शन बिंदु है, इसलिए अपने मिनी ड्राफ्टर का उपयोग करते हुए वर्टिकल रेखा लंब डी बनाएं, जिसे वी नाम दिया है। एक तरफ हमारे पास वी है, दूसरी तरफ हमारे पास वी है। तो सीसी पर डीवीसीसी यह रेखा है, डीवी यह लाइन है। तो हमने वी की पहचान की है। अब हमें वीवी के मिड पॉइंट में ओ को चिन्हित करना होगा। तो वी एक एक्सट्रीम एंड है। इस एलिप्स के लिए एक्सट्रीम एंड वीबी है। हम जानते हैं परपेंडिकुलर बाइसेक्टर को कैसे ड्रॉ करते हैं, इसलिए वीवी का उपयोग करते हुए आर्क का उपयोग करें, फिर इसे नीचे की ड्रॉप करें। तो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ओ हम इस पोजीशन में होंगे कि वीबी पर कुछ बिंदु 1 2 3 अंकित कर सकें। तो ये विभिन्न प्रकार की लंबाई की हो सकती है। हमने पहले से ही सीवी और वीएफ के लिए विभाजन किया है, तो पहले ही हमने सीवी और वीएफ जैसे कुछ विभाजन किए हैं। तो 1 2 3 बिंदुओं को हम पहले से ही जानते हैं। इसी प्रकार वीबी रेखा पर कुछ अन्य बिंदुओं को अंकित करें, कहीं पर 4, कहीं पर 5, कहीं पर 6 और कहीं पर 7। तो ये आर्बिट्रेरी बिंदु हैं। एक बार हम यह जान जाएं कि हम क्या कर सकते हैं, एक सीडी से मिलने वाली परपेंडिकुलर रेखा ड्रॉ करें। इसलिए सीडी लाइन हम पहले से ही जानते हैं। यह रेखा सी और सी बिंदु तथा डी बिंदु है। सीडी रेखा पहले से है, तो इससे 1 बिंदु, 2 बिंदु, 3 बिंदु, 4, 5, 6 और इसी प्रकार आगे भी एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करें ताकि वे इंटरसेक्ट करें। कर्व पहले 1 2 3 और इसी प्रकार 6 और आगे। इसी प्रकार ओ से होते हुए परपेंडिकुलर लाइन रेखा ड्रॉ करें, जिससे ओ को हम जान सकेंगे। अब एफ सेंटर के साथ तो देखो।
तो F centre और रेडियस दो दो, तो F एक सेंटर के रूप में और F एक केंद्र व रेडियस के साथ अलग अलग है। तो हम F बिंदु को पहले से ही जानते हैं। पहले से ही लंब जहां CD को इंटरसेक्ट करते हैं, यह एक बिंदु है और एक यह है। तो F से एक एक कर वह रेडियस जो लेंथ लेती है सेंटर के रूप में परपेंडिकुलर लाइन पर दो आर्क कट करें तो हम एक एक परपेंडिकुलर रेखा पहले से जानते हैं। तो F centre से एक आर्क बनाए बिंदु P को ज्ञात करने के लिए यहाँ कहीं और कहीं यहाँ, तो किसी भी दूरी लिए F centre का उपयोग करें। इसे कट करें जिससे कि परपेंडिकुलर लाइन रेखा को जहां इंटरसेक्ट करें वहां P1 बिंदु अंकित कर दें। इसी प्रकार अन्य बिंदुओं को P1 अंकित करें। तो हम जानते हैं कि ये पॉइंट वन और P1 point है जिससे दीर्घवृत्त पहले से ही गुजर रहा है। हम पहले से ही फोकस F को जानते हैं, P1P उस कर्व को जोड़ते हैं जिससे कि एक दीर्घवृत्त बनाया जा सके। ऐसे ही हम यह करेंगे कि F को सेंटर और रेडियस के रूप में ले सकते हैं। तो एक बार जब हम F से दूरी तक का आर्क कट करते हैं जिससे P से बिंदु और P से आर्क को इस पोजीशन में बनाया जा सके। इसी प्रकार F से तीन तीन आर्क बनाते हैं तो यह इन परपेंडिकुलर रेखाओं को इंटरसेक्ट करने जा रही है और वहां हम इस पोजीशन में होंगे कि यह पता लगा सकें कि दीर्घवृत्त गति कर रहे हैं या नहीं। इसलिए एक बार जब हम इस पूरी प्रक्रिया से कर लें, एक स्मूथ कर्व बिंदु V से गुजरता हुआ P1 P2 P4 और ऐसे ही हम इस पोर्शन में होंगे कि दीर्घवृत्त की रचना कर सकें। यह करने के बाद हम इसे दीर्घवृत्त के साथ समाप्त करेंगे। यदि कोई टेंजेंट बनाने में रुचि रखता है तो हम अगली क्लास में अभिलंब तथा स्पर्श रेखाएं कैसे बनाई जाएं के बारे में पढ़ेंगे। और F, क्योंकि एक दीर्घवृत्त के पास हमेशा FOCI V से F की दूरी और V से F एक ही एंड पर जाना होगा। F वहां पर स्थित होगा।
हम इसे अपने ड्राइंग शीट में स्टेप बाय स्टेप करते हैं। तो सबसे पहले डायरेक्ट्रिक्स रेखा AB ड्रॉ करेंगे। इस आधार पर हम यह करेंगे कि सी बिंदु से फोकस 70 होना चाहिए और एक्सेंट्रिसिटी अनुपात तीन चौथाई है, तो हम इसे लिख लेते हैं। एक्सेंट्रिसिटी तीन चौथाई है और डायरेक्ट्रिक्स से फोकस 70 मिमी पर होना चाहिए। तो सबसे पहले डायरेक्ट्रिक्स लाइन ड्रॉ करें। एक वर्टिकल डायरेक्ट्रिक्स लाइन हम बनाने जा रहे हैं। अब इस डायरेक्ट्रिक्स रेखा को AB नाम देते हैं, जैसा कि ये है, जैसे कि बी है। तब हमें एक सीसी रेखा बनाना होगा। अब इसके लिए सीसी रेखा का उपयोग करें। हम एक क्षैतिज सीसी रेखा का उपयोग करने जा रहे हैं। एक क्षैतिज रेखा, इसे सी नाम देते हैं। कहीं पर यह सी एक्सिस पर जाती है तो यह कहीं सी बिंदु नहीं दिखाई देती है। तो पहला बिंदु डायरेक्ट्रिक्स AB और सीसी ड्रॉ करें। हमने लिख लिया है। सीसी पर एफ बनाएं। दूसरे स्टेप में हमें सीसी अंकित करना होगा। इस प्रकार सी एफ सत्तर मिमी के इक्वल है। सी यह बिंदु है, एफ वह बिंदु है, तो हमें इन्हें अंकित करना होगा। सत्तर मिमी को हमारी ड्राइंग शीट पर लिखें, ज्ञात करें। सत्तर मिमी बिंदु यहाँ है, तो यह फोकस पॉइंट है।
तो दूसरा चरण पूरा हुआ। तो सी एफ 70 मिमी है। अब सी एफ को 7 बराबर भागों में विभाजित करो, क्योंकि इस रेखा के लिए 70 मिमी को विभाजित करना बहुत आसान है। अगर इसका अंश 60 मिमी या 68 मिमी होता है तो तो हमें पहले से ही पता है कि नंबर्स को बराबर भागों में कैसे विभाजित करते हैं। इस इंक्लाइंड लाइन का उपयोग करते हुए इसे बनाइए। तो क्योंकि 70 मिमी हमारे बिंदु 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ज्ञात करने के लिए आसान है। सी के चौथे विभाजन पर वी को अंकित करें। पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। तो यह दूरी 1 यूनिट, 2 यूनिट, 3 यूनिट, चौथी यूनिट 40 मिमी है। और फोकस से कर्व के बिंदु की ओर, क्योंकि यह इस बिंदु से गुजर रहा है, यह 3 यूनिट होगी, वो 4 यूनिट्स होगी। तो हमें 3 चौथाई यूनिट मिल रही है। हम इस बिंदु को वी और यह वी बिंदु के रूप में अंकित करें। तो इसलिए एफ वी से सी वी तक 3 चौथाई यूनिट्स होगी, जो कि बिंदु 7 5 है। तो तीसरा पॉइंट यह है कि वी पर लंब ड्रॉ करें। VB VF के इक्वल है, तो VB VF रेखा के इक्वल है। सबसे पहले VB VF के इक्वल है। इसके लिए हमें एक लाइन ड्रॉ करनी है। तो सभी मापों के अनुसार VB से यह दूरी इस बिंदु पर शिफ्ट हो गई है। तो 1 2 3 यूनिट्स, तो यहाँ उस पर 3 यूनिट्स है। अब हम इन्हें नाम देते हैं वी 1 2 3 यूनिट्स और फिर CB से जुड़ती हैं। हमें इस CB रेखा को जोड़ना होगा। यह C बिंदु है और यह B बिंदु है।
ये आगे तक बढ़ाए जा सकते हैं। तो हम चौथे बिंदु के साथ इसे पूरा कर लिया है के साथ किया है। अब F के माध्यम से एक रेखा खींच, यह 45 डिग्री, तो F बिंदु 45 डिग्री लाइन हम लोकेट करने के लिए है। तो हमारे प्रोट्रैक्टर का उपयोग करें। इस एक 45 डिग्री रखें एक बिंदु कहीं यहाँ इन रेखाओं में शामिल बिंदु का उपयोग करें सी। तो ड्राफ्टर के माध्यम से हमें एक हिस्से में बहुत सटीक रेखाएं मिल सकती है। भी एफ से मिलता है, इसे हम ए करते हैं। इस प्रकार। तो हमें एफ से ए लाइन 45 डिग्री पर ड्रॉ करनी है। तो फोकस पॉइंट हम इस बिंदु पर बनाते हैं। ठीक है, एफ से वह बिंदु ड्रॉ करें। ये दोनों रेखाएं इंटरसेक्ट करने वाली है। यहां पर इस स्थिति में बॉक्स के बाहर इसे नीचे ले जाएं। तो ये यहां कहीं पर इंटरसेक्ट करने वाली है, इसलिए इन ड्राइंग शीट के साथ हमें सावधान रहना होगा।
तो यह इस बिंदु पर कहीं इंटरसेक्ट करने जा रही है। इस बिंदु को जानने के बाद हम डी का पता करेंगे। यहाँ पर कहीं एक वर्टिकल थिंग ड्रॉप करते हैं ताकि हम किसी एक हिस्से में कहीं पर भी बना पाएंगे। तो एक बड़ा दीर्घवृत्त जो इस तरह से गुजरता है, हम उसे बना रहे होंगे। तो हम बिंदु 5 पर हैं, जहां पर हमें 45 डिग्री की रेखा बनानी है। F बिंदु से यह 45 डिग्री की लाइन है और हम पहले से ही BB के इक्वल VF ज्ञात कर चुके हैं, जिससे C से एक रेखा गुजर रही है B की तरफ। हमने इसे बढ़ा दिया और फोकस पॉइंट से एक लाइन 45 डिग्री पर बना दी। तो ये D पर इंटरसेक्ट करेगा। जब हमें यह पता है कि D point intersection point है, D से एक लंब ड्रॉप करें एक क्षैतिज रेखा की तरफ पूरा नीचे तक, जहां C O V मिलते हैं। तो V इस दीर्घवृत्त का एक एन है। V एक दीर्घवृत्त का दूसरा किनारा है। अगर हम एक दीर्घवृत्त ड्रॉ करते हैं तो यह इस बिंदु से गुजरेगा। हमारे पास V है और V हम इंटरसेक्शन बिंदु बना सकते हैं जिससे कि परपेंडिकुलर बाइसेक्टर उसे मिले। तो यह उस दीर्घवृत्त का सेंटर है। V से F की तरफ हमारे पास हमेशा से दो FOCI होते हैं जिसका सेंटर O है। तो FO फिर से इस नए बिंदु F के इक्वल है जहां दूसरा एक और फोकस पता कर सकते हैं। दूसरा तरीका यह है कि V से F की जो भी दूरी हमारे पास है, इसी तरफ दूसरा फोकस हमें इस बिंदु पर मिल रहा है। तो फोकस पॉइंट फिर से उसी स्थान पर होगा। इन रेखाओं को परिभाषित करने के बाद हम इस कर्व के केवल आधे भाग की तरफ देखेंगे। जब हमें ये पता है कि इस कर्व पर 1, 2, 3, 4 और 5 प्रकार के बिंदुओं की स्थिति ज्ञात कीजिए। 1, 2, 1 की दूरी का इस्तेमाल करें फोकल पॉइंट से इनकी जो भी दूरी हो, एक कर्व बनाने का प्रयास करें जो ऐसा हो। इन्हें एक एक करके कट करें। अब इन्हें नाम देते हैं। इसी प्रकार दूसरी तरफ एक कट बनाएं। तो अब इन बिंदुओं को नाम दीजिए P1 और P1।
ठीक इसी प्रकार दो से दो की दूरी। और एफ जैसा एक कर्व बनाएं तो उसे P2 नाम दें। ऐसे ही यहां से दो रेखाओं पर एक दूसरा कर्व बनाएं। तो अगर हम इन रेखाओं को बढ़ाएंगे तो ये इस बिंदु पर इंटरसेक्ट करेगी। तो ये P2 और ये P2 है। यह इस पर आधारित है कि हम कितने बिंदु ले रहे हैं। अगर हम और ज़्यादा बिंदुओं को विभाजित कर रहे हैं तो हम वर्टिकल लाइंस ड्रॉ कर रहे हैं। हमारे पास बहुत सारे बिंदु हो सकते हैं। केवल इस बिंदु से हमें अंकित करना होगा। फोकस पॉइंट से इसकी दूरी क्या है। एक वक्र बनाइए। इसी प्रकार इस बिंदु से वर्टिकल डिस्टेंस क्या है, उस वर्टिकल डिस्टेंस का उपयोग करें। एक कर्व बनाइए ताकि हम इन बिंदुओं को अंकित करने के लिए इस भाग में हो। इसके लिए हम एक फ्री हैंड कर्व ले रहे हैं। कोई भी फ्रेंच कर्व इस्तेमाल करें। अगर हम फ्री हैंड कर्व बना रहे हैं, यह दीर्घवृत्त बन जाता है जो कि वहां से ट्रैक करता है और फिर V1 से गुजरता हुए यह वापस आ जाता है। यह एक तरीका है जिससे दीर्घवृत्त बनाया जा सकता है। तो हमने दीर्घवृत्त का भाग इस प्रोसीजर से बनाया है। अंत में हम इस दीर्घवृत्त का निर्माण करेंगे। किसी भी दीर्घवृत्त के लिए फोकस से एक बिंदु चुनें। इसकी दूरी क्या है? इस मामले में डायरेक्ट्रिक्स सी बिंदु से तीन तक। इस मामले में ये चार है। यहाँ एक्सेंट्रिसिटी तीन चौथाई है। अगर यह किसी दूसरे फैक्टर की तरह किसी भी किसी से कम है तो तो हमें दीर्घवृत्त मिलता है।
इस स्थिति में हमने तीन चौथाई का उपयोग किया है, हम आधे का उपयोग भी कर सकते हैं अगर ये आधे के इक्वल है। तीन चौथाई अनुपात शून्य दशमलव सात पाँच बनाता है, इसलिए एक दो अनुपात का मतलब है कि हमें इसे भागों में बनाना है। सबसे पहले उस दिशा में उन हिस्सों के एक भाग को ज्ञात करें, फिर उसी प्रक्रिया के साथ हमें एक और दीर्घवृत्त मिलेगा। इस तरह कोई भी जनरल एलिप्स है, इसे बनाने के लिए एक हिस्से में होगा। अगली क्लास में हम कंसेंट्रिक सर्कल मेथड और इसके बाद ऑब्लोंग मेथड सीखेंगे। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।